हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। चलिए आज बनाते हैं यूपी की फेमस दल भरी पूड़ी की रेसिपी। इसे बहुत जगह puran poli के नाम से भी जानते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे हमने लिया है एक कप मटर की दाल। इसे हम मटर की दाल में ही बनाते हैं, आप चाहें तो चने की दाल में भी बना सकते हैं। तो इसे मैं पानी में डाल के रात भर भिगो के रख दूँगी। मॉर्निंग में ये देखिए दाल बहुत ही बढ़िया से फूल गई है। ये देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छे से फूली है। अब इसे हम अच्छे से धुल लेते हैं। तो यहाँ पे दाल हमने धुल लिया है। अब गैस पे चढ़ा देंगे कुकर को। कुकर में दो चम्मच तेल डालेंगे और आधी चम्मच जीरा का तड़का लगाएंगे। आठ से दस लहसुन की कलियाँ डालेंगे। मटर की दाल है इसलिए इसमें हम आधी चम्मच हींग डालेंगे। तीन से चार सूखी लाल मिर्च डालेंगे क्योंकि इसी से ये बहुत ही चटक बनता है। अब हम दस सेकंड तड़के को भून लेंगे लो फ्लेम पे। इसी के साथ यहाँ पे अब भिगोई हुई दाल को हम ऐड कर देते हैं और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब यहाँ पे हम थोड़े से मसाले ऐड करेंगे, मतलब आधी चम्मच हल्दी पाउडर और स्वादानुसार नमक, थोड़ा सा पानी। अच्छे से फिर से इसे हम एक बार चला लेते हैं। फ्रेंड्स ये मटर की दाल में बहुत ही टेस्टी और मीठा बनता है, मतलब इसका टेस्ट बहुत मीठा मीठा सा आता है। तो चलिए फ्रेंड्स अब इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसके ढक्कन को लगा देते हैं और एक से दो सीटी लगा लेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा जब ठंडा हो जाएगा और सीटी इसकी निकल जाएगी कुकर की, तब ढक्कन को हम हटाएंगे। और ये देखिए बहुत ही बढ़िया से गल गई है जो हमारी दाल है, वो पक चुकी है अच्छे से। इसे हम चला लेते हैं, फिर से थोड़ा सा और ठंडा कर लेते हैं। अब ये बहुत गर्म है। अब इसे हम मिक्सर जार में डालेंगे। आधा ही हमें डालना है, मतलब आधा आधा करके इसे पीसना है। तो हमने दाल को तो पीस के साइड में रख लिया है। अब दो बड़े कप लेंगे गेहूं का आटा और इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और बहुत ही थोड़ा सा ऑयल डालेंगे मोयन के लिए, ताकि ये खूब सॉफ्ट बने। जब हमारी पूरी बन के तैयार हो, मतलब दाल की पूरी, तो खूब सॉफ्ट बने। अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे हम आटे की तरह गूँथ लेते हैं। खूब सॉफ्ट आटा हमें लगाना है, तभी हमारी दाल की पूरियाँ खूब सॉफ्ट सॉफ्ट बनेंगी। तो चलिए फ्रेंड्स आटा भी हमारा गूँथ चुका है। अब इसी के साथ इसे हम ढकते हैं और 10 मिनट के लिए इसे साइड में रखते हैं। ये देखिए हमने दाल को अच्छे से पीस लिया था, अच्छे से नहीं इसे दरदरा ही रखना है। तो अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई चढ़ाई है और लो फ्लेम पे दाल जो पीसी दाल थी उसे हम कढ़ाई में डाल देंगे और इसी के साथ इसमें डालेंगे गुड़ का पाउडर। ये बहुत ही ख़ास है, साउथ में तो इसे डाला जाता है पर हमारे यहाँ स्किप कर दिया जाता है, फिर भी मैं डाल ही देती हूँ, बच्चों को बहुत पसंद है। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेते हैं। इसी के साथ अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा इलायची पाउडर, इससे बहुत ही बढ़िया सी खुशबू और फ्लेवर भी आता है। और ढेर सारी धनिया की पत्ती काट के डालेंगे। फिर से इसे हम मिला लेते हैं ताकि सब कुछ अच्छे से मिक्स हो जाए।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा आटा भी जो है वो रेडी हो गया है, फूल चुका है। मतलब इसे हाथों से थोड़ा सा मसल लेते हैं और इसकी लोइयाँ कट कर लेते हैं। लोइयाँ छोटी बड़ी आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लोइयाँ कट कर लिया है, बड़ी बड़ी लोइयाँ मैंने कट की है क्योंकि इसके अंदर फीलिंग हमें डालनी है ना, इसलिए। अब लोइयों का हम पेड़ा बना लेते हैं और इसकी छोटी सी कटोरी बना लेंगे। अब इस कटोरी के अंदर फीलिंग भर देंगे। तो फीलिंग हमें एक हिसाब से रखना है, ना ज़्यादा ना कम, नहीं तो पूरियाँ जो हैं वो फट सकती हैं। और अब इसके मुंह को हम धीरे-धीरे बंद कर देंगे और अंगूठे से थोड़ा सा दबाते हुए जाएंगे ताकि फीलिंग अंदर सेट हो जाए। अब इसे हथेली पे हम दबा देते हैं इस तरीके से। और अब हम क्या करेंगे, इसे बेलेंगे। तो पहले थोड़ा सा ड्राई आटा हम लगा लेंगे और इसके बाद इसे हम पूरी के शेप में बेलेंगे। आप चाहें तो इसे छान भी सकते हैं, आप चाहें तो इसे तवे पे भी सेक सकते हैं। तो यहाँ पे पूरी को मैंने हल्के हाथों से बेला है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, पूरी हमारी रेडी हो गई। ऐसे ही सारी पूरियाँ हमें बना लेनी है। अब हमें इसे तवे पे लगा देना है और एक साइड जब ये पक जाए तो इसके साइड को चेंज करना है। घी या ऑयल जो भी आप यूज करते हैं उसे लगा लीजिए। दोनों साइड पे हमें ऑयल को लगा लेना है अच्छे से और दोनों साइड से उलट पलट के सारी पूरियां हमें बना लेनी है। कुछ पूरियां मैंने लोहे के तवे पे बनाई है और कुछ पूरियां मैंने नॉन स्टिक तवे पे बनाई है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सारी पूरियां हमारी रेडी हैं। अब इसे गर्मा-गर्म हम सर्व करते हैं। दल भरी पूरी की ये रेसिपी हमारे यहाँ ख़ास तौर पे शादियों में बनाई जाती है फ्रेंड्स। और आपके यहाँ ये कब बनाई जाती है और इसे क्या कहते हैं ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Bye bye.